नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, यदि आपके बच्चे का जन्म शुक्रवार 15 march 2024 को जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया नक्षत्र राशि और जन्म अक्षर क्या रहेगा, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। दोस्तों, यदि आपके बच्चे का जन्म 15 march को सुबह 12 ए एम से चार बजकर छब्बीस मिनट ए एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण कृतिका नक्षत्र का दूसरा चरण वृष राशि और ई अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म चार बजकर सत्ताईस मिनट ए एम से दस बजकर सोलह मिनट ए एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण कृतिका नक्षत्र का तीसरा चरण वृष राशि और उ अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म दस बजकर सत्रह मिनट ए एम से चार बजकर आठ मिनट पी एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण कृतिका नक्षत्र का चौथा चरण वृष राशि और ए अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म चार बजकर नौ मिनट पी एम से दस बजकर तीन मिनट पी एम के बीच में जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का प्रथम चरण वृष राशि ओ अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म दस बजकर चार मिनट पी एम से चार बजकर एक मिनट ए एम सोलह march 2024 को जन्म हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा स्वर्ण रोहिणी नक्षत्र का दूसरा चरण वृष राशि और वा अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। धन्यवाद।